नमस्कार, मैं टॉक्ट वास्ट विशेटी, महाणी मेड़ा वज्ञान कॉलेज माईसर में हिंदीवाद में साफ राध्य प्रखों, इसे में मैं हिंदी साहित जगत के दिगर लेकर नारेश मेहता द्वारा लेकित सांशे की एक राध कृती पर प्रकाश डालना चाला हूँ उनकी प्रमकतिय हैं डूपते मस्थूल दोंके तो वह पतवंदू था दो एकांत नदी ये सिस्वी हैं प्रतम फालगों उत्रकता आदि उन्हें इस बयानवे में ग्यानपिट पृस्कार से इनको सम्मानिक किया गया है उनका मानना था किवल साहितिक नहीं साहितितर विश प्रस्तित्स विश्वी के एक राथ एक पवराणी परिक्रेश पर लिखे हुए क्रती है इसमें हम सब जानते हैं राम वन्वास पहुंच चुके हैं और वन्वास पहुंचने के बाद इनको तर्य तरकी समस्याओं का सामना करना पड़ता है उसमें प्रमुक समस्या है जब स्री सीथा स्व़न हिरन के पीछे जब पढ़ती है, स्व़न म्रग के पीछे जब रहती है यानि वो च्छाती है तब से इनको संकट शुरू हो थी आग स्वाख शितापर्ण हो चुके है और शिता को वापस लाने की हर प्रयास किया गया है और सारा दूथ जितने भी बार गए हैं सब काली हात लोते हैं अब यूद के अलावा उसके सामें और कोई विकल्प नहीं है हर कोई यहीं सुझाओ देते हैं आज सागर के तक पर राम चिंतित इदर से उदर उदर से इदर बालू तक पर चल रहा है सागर के तक पर कन्नेड़ विद्ध हर्थिविल कोई सके एदना कन्नेड़ मत्तु हैंदी यरोड विश्यागिली हेलर विच्चिसते ने नाविले दिर्दिर वन्थे राम वन्वासक्की होदुन अंतरा इग नेल्ल कस्टकुड अंबविस बेकागित्ते अधरल्लु विशेष्वागी स्वाण्नम्रवगदा हिंदे विद्धाग, स्वाण्न जिंक्य हिंदे विद्धा कार्ण दिन्दागी सीथा प्रणा आगिरु वन्थादो आमेले सीथे एन्न वापुस्तरलु पट्टै प्रयत्नकल एंथत्तो, यस्टेल्ला दूत्तिरो लंखा वरेगो प्रयाणबिल्सी बरिगैल वापुस्ता आगिरु अंथत्तो अपनी समस्या की कार्ण लोग बटकती रहे आम जन्ता के हाथ में घडगाये यह नहीं चाहते हैं शत्तपत नडदीरुवं थे नडदीरो कान देंदा आगियावर हेच्चेगळो नूडल कान तेवे मल्ल नल्ली आधरे आघाग बरुवंता समुदुद्ध बरत द भारी अलेगड़ादनना अलिसे हार कुपते हैं मत्त मत्त जारों खे लहर उसे निखाल के लिए चलती हैं राम बहुत चिंतिते हैं वो आकाश वो वायू वो खारा पानी मुझे क्यों इतने सारी समुष्या दे रहे मेरे क्या गल्ती हैं वो बहुत चिंतित हैं और यहीं प्रियरादन था मनोनीत राजा हैं आप राजा बने वाले हैं आप क्यों दुखी हैं आप चिंतित मत हो आप एक पार मुझे आज्या दे रावन कहीं भी रहे मैं उनके सामराज को तहस नहीं कर दूंगा सिथा को लेक्या आजाओंगा लक्ष्मने तरना अंड़ने के हैड़ता नहीं और यह लेली नाम खृत कॉन बढ़ते नहीं आदे राम हैड़ता नहीं अरया ही नहीं युद्र के हलको लिकिसितर आगे आगेदारे कौन कौन हमारे साथ युद्र के लिए तयार है हमारे साथ आने के लिए पंपान अरेह और अन्य सामंत गंड कितने सारे हैं रामा हेतारे, तुम जैसे चाहतीओ, वैसे करूँ, निम गेग सरी कानते हागी माड़ों इदु प्रतमी सर्गदल आगीर वालताथ, इक इरण डे सर्गदलिए लक्ष्मना, नेंगे तोचित माड़ों अंदागा लक्ष्मना होग्ताने, रामा मत चिंति तोनाक्ताने अधरपद बारिश मले शिरुवागते जोराद मले बहुषन नन्न मनिशन ले उन्ठा किरो अगनी यह मले बहुषन अनिशहाद बोदो उनको तरह है यही युद्ध ही आकरी राज्ता है तो मुझे युद्ध नहीं चाहिए मेरे कारण बहु सारे लोग तकलीफ में पहुंच जाएंगे क्योंकि अब तक मैं कुल नाशक था अब जन नाशक हो जाओंगा मुझे जय नहीं चाहिए जय बेड़ा शामराज बेडा नदी बेडर सीतियोग ज़िए यह भी नानिंदा की जनरों कश्ट किड़ा गुदो मुझे नहीं चाहिए मेरे कारण आम लोग कश्ट मे रहना क्योंकि अब तक मैं कुल नाशिक था अब जननाशिक बन जाओंगा और बहुत चिंतित हैं मेरे करण क्या नहीं है पिताजी का अन्त हुई माताय विद्वाहई ननिन्दागी तंदे निदन होंद दरो मातेर विद्वेराद उर्मिला दुख दलिवां थाइतो हन्मन्त एनि हन्मान जी को उनके उनको जो लंखा में वो गय थे ल और वहां लंका नरेश उसके पूंच पर यानि हन्मन बालिके बैंकी है ची दा आग ल मेरे खार्ण मुझे नहीं चाहिए इस भीष में नील आ जा देए इतने बारिश में नील आ गए हो तब हो कहते हम चलते समय कहीं बार चाया को देखें अच्छा वो क्या कहा है मैं भी तो देखो जामंत कहते जरहोश्य और राम पहुंचते हैं और चाया उनको बुलाती है जटायू दो छाड़ा है डरो नहीं मैं दश्रत की आत्मा तुम स्वयम सब के कारण समझते हो और मैं और जटायू तुमारे अगनी दाहन के कारण बहुत संतुष्ट है और तुम बहुत चिंतित हो पशाताप में हो सारे जितने भी गटना गटिया उन सब के लिए तुम ही कारण हो ऐसे समझ रहे हो मेरे मारन का जननियों की वैदविखा कुल के नाश्र का कारण तुम स्वयम समझते हो राम कहते हैं हमने नहीं चाहा ऐसे बरत नंदी ग्राम में खेला है और उर्मिला दुखी है मैं अरण्या मेरी वनवास में आया था ही और शांत से तपस तपस्या करते में रहना चाहता था है गो वनक बंदे विट्टिदे वनवास के ले तपस माटता शांते इंदिर वेक अनकुंडिदे इस्थिल्ला समस्य जब सारी राष्टा बंद हो गए एक ही राष्टा है और युद्ध तुम्हारे दुथ हर बार खाली हाथ आए चाय कहती है तुम्हें कर्म करना होगा कर्म की कृती डर्ना नहीं और चाय कहती है एक खर्म यश्ष नारी धर्टिदे वर्चस यसाथ को हैकर य ख़ी बीक नहीं तुम्हें सब करना होगा यह ठी इस सामना करें जो प्रिष्टिदिए मृण और यहीं नहीं तुम्हें याद रहना चाहिए मैं खईकई को गार देकर क्या किया मरंड को खरी दिया हो कहते ही यह सब हम स्थिपी के शिशु हो जाते हैं यहां जो हम केवल नियम है और यह विराट शिक्र किसी के बसके नहीं है कर्म ही गति है और अब किससे प्रशन कर रहे हो तुम पश्चाताब कर रहे हो सारे कारण तुम ही हो ऐसे नहीं है राम कहते हैं यदि युद्ध से शुबाशुप प्रतिपादित होते हैं तब मैं सत्य अंतिम भी तो नहीं जितना समूह होगा उतने ही बलसित्ता हो मुझे वालत है युद्ध आखरी राष्टा है लेकिन यहीं अंतिम नहीं है इसके बाद और भी कितने सारी गटनाओं की श्रेंकला आ जाएगे युद्धवे कौनेद अल्लाग गोता ही तुन अलगे यादर है युद्धवे युद्धवे लदे बेरे धारी इला उखे आ और यदि मैं मात्र क्षण हूँ तो मुझे क्षण का सौशे है यदि मैं मात्र घटना हूँ तो मुझे घटना का सौशे है चाह कहते है यह नियम है पत्र कुछ नहीं समाप्त हुआ वह जो क्षण था उससे पहले नहीं थे हम उस क्षण के बाद भी नहीं रहेंगे तुम बहुत चिंता मब करो बहुत सोच नहीं जितने गुणिवात्ता से सोचेंगे जितने ज्ञानी होंगे उत्रे सउषे इसलिए तमें वही करना है जो करना होगा और यहीं नहीं सउषे का उत्तर नहीं है ओर ऐसे संदर में जhatायूल प्रश्ण करते रहोगे इसके कोई आंत नहीं है तो दूसरी सव्ट पर हम देखते हैं कि राम के पिताजी जो दश्रत की आत्मा भी वहां पहुंश कर उनको शांत होना और रास्ता दिखाने के कोशिश कर दिए और राम हर बार वही प्रश्ण कहते हैं कि युद्ध तो अंत नहीं है इसके बाद भी युद्ध होता रहेगा और मैं कुल नाशिक था अब जन नाशिक बनू और जन क्यों मेरे खारण बटक है क्यों तकलिफ उटा है वो चिंदित है और तीसरे सर्ग में मदिरात्री और सब लोग बैएते हैं इसमें हादमान राम लक्ष्मन और विभिषण शुक्रिवस शब बाइते हैं लक्ष्मन क्याते हैं आप सब सुनते हैं इन सब गट्नावं के कारण राम अपने आपको यानि खुद समझते हैं क्या ऐसे हैं या हम सब की कोई जिमेदार ही नहीं राम कहते रगुकुल के दुखों का कारण मैं हूँ सितापरण मेरी कुद की समस्या है सुनते हो ऐसा कहते हैं लेकिन हन्मान कहते हैं यदि आपकी एक कुद की संभव था तो यह राम सेत्व बनने के लिए जो खरुडो लोग जो नंगे हैं शरीर पर कोई कपड़े नहीं और इतने पहाड जंगल में आके वो काम कर रहे हैं मदद किये हैं इनको क्या पिर ना मिली सर्यू नदी से सागर तट तक आशकल हम कोई सेतु बानते हैं तो उन सब के लिए जो वक्त पर रोटी सारी इंतिजाम होती इनको क्या मिलेगा जंगल में जो मिलेगा काना है और पूरे दिन में आने की कारण ये गटना गटी है हम सीता को वापस लाके रुणमुक्त होना चाहते हैं और दक्षिन में यही नहीं और येसर गटना ना गटे दक्षिन दल्ली इंता गटने आख पार दक्षिन दल्ली बंदागे इंता उन्द गटने आद कारण दिन्द सीते ने वापस सब जागरत हुए इस गटना की कारण और वो स्वातंत्र का बोध मैसुस करने लगें राम कहते हैं हमारे लवटने के बाद इसी सेतू से दुश्मन आएंगे और यहां के जो मुग्द लोगों को सताएंगे तब लक्ष्मिन कहते हैं क्या हमी अंतिम मान होता है हमारे बाद में कोई नहीं होगी हमी फाइनल डिसिजन देने वाने हमें अभी युद्ध करना है सीथा खुलाना है बहुत आगे सोष्मा और राम कहते हैं मैं अविद्धा से निश्काशित हूँ निकाला गया है यह सुख्रिव और इस आमन दक्षिन में कटिबद होना चाहते हैं और अपमानी तुविशन न्याज चाहते हैं साधान जंता शा प्रक्षा मिलेगी यह मुझे सौंश है लेकिन अनमान कहता है इस डर से हम युद्ध से मुकरित हो हम दूर हो जाए नाव यह बहुत इंदर युद्ध नंतर शांती आगतो इलो अनता अलुष्ट मारी नाव युद्ध दिन्ध धूर आगो दे युद्ध से डरना युद् युद्ध एतिहांसिक पेन है नौरे सागर में आप जांते लगण लाहरों के साथ जितने भारी लाहर उटेगे उतनी भारी जाग फेन निकलेगी और चन क्षणों में हो गाय मुझागी युद्ध वंद नौरे इद दंग अलेगण मेलना नौरे केलवे क्षण देले मायो जितने यस्ट दोड़ा अलेगण मंदी यस्ट जास्ती नौरे इट बहे दिन्द नाव दूर आगलो साथ देला अनमाने अलतर रिज्ध दरसे यम न्याय और दिखार छोड़ देनाई माराग समही प्रतिकार लेगा समही अधर कला प्रतिकार तकत कोड़ते नाव इद कोश दक्षन प्रदेश में रावन के आतन के कारण वही बीज भॉया है इदर निम्मा पात रखके तहचा गया उन दक्षन दल आगा आगया उन मारवन ते उपटड़ा अवने बीज आहार किता ने युद्ध अनिवार रिवा किता है यू शांति निरे सीता जो हमारी माता है उ अरून मैसुस करेंगे शुक्रियों तरह ना वरून मुक्तराट के विभीशन तुम क्या क्या अचात है विभीशन एड़तर है मैं भी दौंद्वे में हो मैं भी युद्ध के अनिवारता जानता हूं लेकिंग हैं अपने राश्टर के साथ होने वाले युद्वे मैं आकर जा चुकी है सिथा को छोड़ दो लेकिन वह एक भी नहीं सुना मैं भी कितने बार कोशिश किया लेकिन युद्ध अनिवाज है लेकिन युद्ध के बाद जब मैं अपने स्वर्ण नगरी लंका में पहुंचूंगा तो वहां क्या हो जाएगा क्या मैं देखूंगा जले ह राष्टा है आप देख सकते हैं मैं जब वापस मेरे स्वर्ण नगरी लंका में पहुंचूंगा वह नाश होगी होगी राउंदी जाएगी सम्रात रावन नयाई की हर बात अस्वी कारह है अब युद के अलावा कोई चारा नहीं है लेकिन मैं संकट के इस समय मैं लंका के साथ नहीं मैं भी द्वंद में हो अब लक्षमन कहते हैं लक्षमन और कुछ में सीधे निर्णे कहते अब पार्थिव पूजन के बाद हम अभ्यान करेंगे प्रस्थान हो जाएंगे युद के लिए निकलेंगे पार्थिव पूजन नंत्र नाउं हिल्रू युद के सिद्रागी नडिवते वे पूजिरण ministry नाउं युद के लिया अग्या चाते हैं सब लोग और राम अंतिम कहते हैं परशद की इच्छा जो परशद में जो बाउमते सब लोग कहते हैं और राम उसे मांग लेते हैं अब राम शौतिस सर्ग में राम भौचिजित है दिल और दिमाग में अगनी जौला मुखी बन के बैटी है वो कहते हैं देखे वो मेरे वेक अब प्र लोग प्रलोबन देता कि बल्लोबन है और अपना विवेक सांप देने के लिए प्रलोबन है तुम निमित मात्रों तुमारे कोई गल्फी नहीं तुम परिसितिका शिशु हो, परिसितिका शिकार हो, निन्न वेक्ति गित वादा, याउदू निन्न दाधनता, तप इल्ला निले, आत्मनास्य अच्छा है, ज्वारों को पेत्थे वे पाथाल छिलते, आर्धा मनस्तन ना उपिगे, अस्वेकार जंदी स्वेकार वागी, य आत्मनास्य अच्छा है, ज्वारों को पेत्थे वे पाथाल छीर दे, मद्यरात्री की इस निर्णने, मन में लगता है, ज्वाला मुखी को जगा दिया, अभी युद्ध नहीं शुरू हो रहा है, लेकिन आभी राम के मान में हुई है, अब केवल, अब क्या सुनाई देग युद्ध जाते हुए सायनिकोंखा, यानि युद्ध में जो बागले हुए लोगों के द्वनी, आवाज और घर्जना, रणने नाद, अब केवल प्रतिक्षाय कर्म है, सबका निर्णे है, सबके लिए संभव तो ये मेरा नहीं है, ये सबका निर्णे है, राम बहुत चि चिंता यही है कि इसके बाद शांती बनाएं, रखना है, वो रहेगी, सिथा को लाने के लिए जो शेत्य बांदी गई है, उसी से दुश्मन आते रहेंगे, और मेरे कारण आम लोगों के हाथ में, खड़ समस्या मेरी है, और सब लोगों को कश्ट उटाने पुड़ रहा है लेकिन उसे समादान हर कोई देते हैं, यहां ते कि दश्रत की आत्मा भी आके समझाने की कोजिश करते हैं, लक्ष्मन, हर्नमान, नेल, जामन, सुक्रेव, सब, लेकिन राम को तसलिफ नहीं मिलती है, और इसलिए यह परिश्यत का नने और सब का नने, शायर मेरा नहीं कहत पवराणिक परिप्रेक्ष्में, बाती सुन्दर डंग्से दरेश्मेता, लिके, पवराणिक हिननलेली बाळसुन्दर वागी रामन, कळकली, तन्न वेत्तिकित समस्सिंदागी, यल्लोरू सिववंत द्वद, यल्लकित द्वोर्तागी, युद्धव, कोने यदे, अस्तर अनुकोन नंत्रवू, शांती, मरिश्चिक्या आगली दे, अनुवंत आवर दुख्य, बविशुद्ध बग्येरो आवरा कळकली, बाळसुन्दरो वागी, नरेश्मेता आविचित्विस्त आरे, निश्चित्वाग्लू, नरेश्मेता द्वार लिकेती, इकदी,